लो गाइस, वेल्कम बैक टू माँ चैनल, आज अपन ये गाड़ी का एर फिल्टर क्लीन करने वाले हैं, तो चलो शुरू करते हैं, ये इसका साइड पैनल इसको ओपन कर लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ, इसके चारो बोल्ट खोलने के लिए आपको आठ नमबर की टी लगेगी, तो मैं खोल देता हूँ, फिर दिखाता हूँ, ये है इसका एर फिल्टर, और जाली भी दिखाता हूँ आपको, और ये है इसकी जाली, ये भी बहुत गंदी हो गए, तो चलो क्लीनिंग करते हैं, तो मैंने फिल्टर निकाल दिया है, बहुत गंदा हो चुगा, इसके अंदर एक जाली है, वो भी निकाल लेता हूँ, अब फिर जाली में भी थोड़ा बहुत कच्रा है उसको भी हम क्लीन करेंगे तो अबी चशेश अब के यह पेट्रोल से नी करना है आपको क्योंकि यह इसके जो फिल्टर होता है यह एक्स्पांड होने लगता है तो इसको पेट्रोल से नहीं करेंगा अपन शैंपू से करेंगे कोई भी शैंपू ले लो आप जो आपको अच्छा लगे तो शैंपू लेके आता हूँ शैंपू एड़ कर देता हूँ इसमें करने के बाद कुछ ऐसा दिख रहा है फिल्टर अभी इसको थोड़ा दूप में सुखने के लिए रख देते हैं और यह जाली भी दिखा देता हूँ आपको यह दीखिए इसको भी पोच लेते हैं और इसको धूप में सुखा लेते हैं चलो फिर सुखाने के बाद आपको दिखाता हूँ यह फिल्टर क्लीन कर दिया है मैंने अब इसको हलका सा ओइलिंग कर देंगे ताकि डास्ट इसमें चिपकी रहे है का अब इसको अब हो चुका है हलका ऐलिंग को अब इसका वापस है जो इसका जाली था यह वापस लगा देंगे यह ऐसा लगेगा यह लग चुका है अब चलते हैं डायरेक्ट फिल्टर बॉक्स की तरफ अब को यह जाली लगाना है पहले बाद में यह यह वाला भाग नीचे आएगा इसको मापन बाद में लिखाएगा तो आज का वीडियो हो गया कम्प्लीट एक बार मोटर साइकल अन करके दिखा देता हुआ आपको यह जाली लगाएगा प्रूश्ट पिल्ट नीचे दिखाएगा लगाएगा लगात्व यह जाली लगाएगा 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 थैंक्स पॉर वाचिंग अगर आपको कुछ पूछना हो तो आप कमेंट कीजिए सब्सक्राइब कीजिए मेरी चैनल को और बैल आकोन को दबाईए बाइक से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए थैंक्यू